आप देख रहे हैं दखल NEWS.
प्रयागराज कुंभ में सिलेंडर ब्लास्ट से आग, कई टेंट जलकर हुए राख। तहब्बुर राणा को लाया जाएगा भारत। राणा 2008 के मुंबई हमले का है आरोपी। व्यापम को बंद करेगी मध्य प्रदेश सरकार, अब बनेगा कर्मचारी चयन आयोग। महिला नक्सली देवे माड़ी ने किया आत्मसमर्पण, चार लाख का था इनाम। और पवित्र नदियों पर स्नान के लिए भीड़, देश भर में मकर संक्रांति पर्व की धूम। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। प्रयागराज कुंभ में बड़ा हादसा हो गया। सोमवार सुबह स्थित दिगंबर अखाड़े के टेंट में आग लग गई। आग इतनी बड़ी थी कि अचानक ही दर्जन भर शामियानों में फैल गई। आग लगने की घटना के बाद फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियाँ मौके पर पहुँच गईं और आग पर काबू पाया। सिलेंडर ब्लास्ट के कारण यह हादसा हुआ। कुंभ मेला विधिवत शुरू होने से ठीक एक दिन पहले कुंभ मेले में आगजनी की बड़ी घटना हुई। चश्मदीदों की माने तो सिलेंडर में ब्लास्ट के कारण आग लग गई। करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु इस समय प्रयागराज पहुँचे हैं। मौके पर पहुँचे पुलिस अधिकारियों का कहना है कि आग पर काबू पा लिया गया है। वहाँ मौजूद लोगों ने बताया कि अचानक ही दिगंबर अखाड़े के एक टेंट में आग लग गई, जिसके बाद साथ वाले टेंटों में भी आग फैल गई। प्रयागराज में संगम के पास बनी टेंट सिटी में कई सेक्टर बनाए गए हैं। बताया जा रहा है कि जिस जगह से ये टेंट है, वह सेक्टर 16 का इलाका है। कुंभ प्रशासन के सूचना निदेशक शिविर ने बताया कि टेंट के बाहर खाना बनाने की आज्ञा रहती है। वहाँ पर ही सिलेंडर था, जिसके कारण आग लग गई। उन्होंने कहा कि आग लगने के तुरंत बाद ही इस पर काबू पा लिया गया था। तहब्बुर राणा को जल्द अमेरिका से भारत में प्रत्यार्पण कराया जा सकता है। राणा 2008 के मुंबई में आतंकी हमले कराने में शामिल था, जिसमें अमेरिकी नागरिकों सहित करीब एक लोगों की जान गई थी। मुंबई हमले की साजिश के मामले में अमेरिका में 14 साल की सजा काट रहे तहब्बुर राणा को भारत भेजे जाने की प्रबल संभावना है। ट्रंप प्रशासन के साथ भारतीय सरकार उसके प्रत्यार्पण के लिए आवश्यक कागजी कार्रवाई पूरी कर रही है। राणा की जेल की सजा दिसंबर 2021 में पूरी होने वाली है। उसे मुंबई में 26 नवंबर को हुए हमले की साजिश रचने के मामले में 2009 में गिरफ्तार किया गया था और 2013 में 14 साल की सजा सुनाई गई थी। इस हमले में मुंबई पुलिस ने नौ आतंकवादियों को मौके पर ही मार गिराया था और जिंदा गिरफ्तार किए गए आतंकवादी अजमल कसाब को बाद में फांसी दे दी गई थी।
मध्य प्रदेश में सरकारी भर्तियों को लेकर कांग्रेस के निशाने पर रहे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड व्यापम को बंद करने की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। सामान्य प्रशासन विभाग ने पिछले सप्ताह वचन पत्र से जुड़े मुद्दों की समीक्षा कर इस वादे को पूरा करने की गेंद तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग के पाले में डाल दी है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इसकी जगह राज्य कर्मचारी चयन आयोग जैसी संस्था बनाने का मसौदा तैयार करने पर काम शुरू कर दिया है। मुख्यमंत्री बनने के बाद कमलनाथ ने पहली ही बैठक में सभी विभागों को वचन पत्र की प्रतियाँ देते हुए प्राथमिकता के हिसाब से प्रस्ताव तैयार करने के निर्देश दिए थे। मुख्य सचिव सुधीर रंजन मोहंती ने सभी विभागों को वचन पत्र पर फोकस करने के लिए कहा है। व्यापम कांग्रेस के लिए लंबे समय से प्रदेश में भाजपा सरकार के खिलाफ बड़ा मुद्दा रहा है। कांग्रेस के ज्यादातर बड़े नेता न सिर्फ इस मुद्दे से सीधे जुड़े हैं, बल्कि इस संस्था को बंद करने और व्यापक जाँच कराने की बात कह चुके हैं। इसे देखते हुए सामान्य प्रशासन विभाग ने वचन पत्र में शामिल विभागीय बिंदुओं की समीक्षा करते हुए व्यापम को बंद करने का मामला तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग को भेज दिया है। सरकार अब कर्मचारी चयन आयोग जैसी संस्था का गठन करना चाहती है। इसका मसौदा बनाने पर काम भी शुरू हो गया है। इसके लिए दूसरे राज्यों की संस्थाओं का अध्ययन भी किया जाएगा। मुख्यधारा में वापस लौटने के लिए महिला नक्सली देवे माड़ी ने आत्मसमर्पण कर दिया। इस हार्डकोर महिला नक्सली पर चार लाख का इनाम था। कई मामलों में वांटेड चार लाख की इनामी महिला नक्सली देवे माड़ी ने बीएसएफ बटालियन के कमांडेंट और एसपी मलकानगिरी के सामने आत्मसमर्पण किया। देवे 2008 में नक्सली दमल में शामिल हुई थी और फिलहाल ये एरिया कमेटी मेंबर के रूप में कार्यरत थी और इसने कई हिंसक घटनाओं में शामिल रहकर उन्हें अंजाम तक पहुंचाया। बताया जा रहा है देवे अपनी नक्सली साथी सुधीर उर्फ धनंजय गोपे की गतिविधियों और क्रूरता को नापसंद करती थी और ऐसे में मुख्य धारा में लौटने के लिए अंत में उसने सरेंडर करने का फैसला किया। सूर्य के उत्तरायण होने के पर्व मकर संक्रांति के धूम हर जगह देखने को मिल रही है। कहीं तिल के लड्डू तो कहीं पतंगों की बहार है। देश भर में मकर संक्रांति को लेकर खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। इस दिन से भगवान भास्कर उत्तरायण हो रहे हैं। मकर संक्रांति के दिन स्नान और दान का खासा महत्व है। इस दिन पूरे देश में पतंग भी उड़ाए जाने की प्रथा है। भोपाल में भी मकर संक्रांति का अलग ही नजारा देखने को मिला। बाजारों में तिल से बने लड्डू और पतंगों को खरीदने में लोग व्यस्त नजर आए।
जी सर, मुझे काफ़ी पैंतीस एक साल होगा है इस काम करते हुए। दूसरी बात यह है ये सकरात के अंदर जो है ना थोड़ा कारोबार बढ़ रहा हैगा और अच्छी उड़ान होती है सकरात में, ठीक है ना, और अच्छी पतंग वेराइटी अच्छी मिलती है इसके अंदर और अच्छी अच्छी चीज़ें दी जाती हैं सकरात के अंदर।
ये मकर संक्रांति एक ऐसा त्यौहार है कि तरह तरह के लोग तिल के तरह तरह के आइटम खाए जाते हैं और जैसे चिक्की, गजक, रेवड़ी, हर प्रकार का सामान खाया जाता है और बड़ा ही महत्वपूर्ण त्यौहार कहलाता है ये।
ये मकर संक्रांति इस बार दो दिन मनाई जा रही है, एक चौदह पंद्रह को। और ये तिल के लड्डू की मकर मतलब खरीदारी करने के लिए हम अभी आए हुए हैं मार्केट में। तिलदान वगैरह भी किया जाता है। और बाकी बहुत सारे लोग स्नान वगैरह भी करते हैं नदी में जाके अभी।
स्नान भी करते हैं।
हिंदू मान्यता के अनुसार 14 जनवरी को मकर संक्रांति का त्योहार मनाया जाता है, लेकिन इस बार यह त्योहार 14 और 15 जनवरी को मनाया जा रहा है। मान्यता के अनुसार आज के दिन सूर्य भगवान अपने पुत्र शनि से मिलते हैं। कहा यह भी जाता है कि आज ही के दिन विष्णु भगवान ने असुरों का विनाश किया था।
आज हम इस वक्त न्यू मार्केट में खड़े हैं, जहां पे तिल के लड्डू की बिक्री भी काफ़ी देखी जा रही है। सभी जगह जगह पे पतंगों की बिक्री देखी जा रही है। हालांकि इस बार जो मकर संक्रांति का त्यौहार है वह चौदह और पंद्रह तारीख को दोनों दिन मनाया जाएगा। चौदह की तारीख रात में शुरुआत होगी और सुबह पंद्रह तारीख को सुबह बारह बजे तक का माना जाएगा। सुबह शाही लोग स्नान भी करते हैं इस मकर संक्रांति के त्यौहार पर। त्यौहार की शुरुआत होती है, हिंदू धर्म में त्यौहारों की ये शुरुआत माना जाता है। आज के ही दिन से शुभ कार्य किए जाते हैं। तो मकर संक्रांति जो है एक शुभ अवसर माना गया है। कैमरामैन तरुण यादव के साथ सत्यम शर्मा, दखल न्यूज़, भोपाल।
भोपाल के मंगलवारा में नगर निगम के दफ्तर में आग लग गई। इस आगजनी में कई शिकायतें और करप्शन से जुड़ी फाइलें जलकर खाक हो गई। आग कैसे लगी ये अब तक साफ नहीं हो पाया है। बीती रात भोपाल नगर निगम के मंगलवारा स्थित जोन चार के ऑफिस में भीषण आग लग गई। इस अग्निकांड में जोन अध्यक्ष के कमरे को जला डाला। इस अग्निकांड में नगर निगम के सारे रिकॉर्ड जल गए। बताया जा रहा है भ्रष्टाचार से जुड़े कई मामलों की फाइलें भी यहां स्वाहा हो गईं। आग कैसे लगी यह पता नहीं चल पाया है। कांग्रेस सरकार में अधिकारी सर्वे करने तक के लिए किसानों से रिश्वत मांग रहे हैं। इसकी जानकारी जब विधायक नीरज दीक्षित को लगी तो उनको भी गुस्सा आ गया और उन्होंने फोन पर ही अधिकारी को समझा दिया। अब ये वीडियो खूब वायरल हो रहा है। MP में कांग्रेस की सरकार बने एक महीना हो गया है, लेकिन अधिकारी अपनी से बाज नहीं आ रहे हैं। जब कांग्रेस विधायक नीरज दीक्षित को पता चला कि एक अधिकारी ने सर्वे के लिए उनके इलाके में किसान से रिश्वत मांगी है तो उनका पारा हाई हो गया और उन्होंने फोन पर ही अधिकारी को हड़का दिया।
शिकायत आ रही है विद वीडियो रिकॉर्डिंग है।
किसान ये बड़े गाँव है।
बड़े गांव से कि सर्वे करते हो, पैसों में करते हो सर्वे, माने खराब माल भी ले रहे, खराब माल भी ले रहे। हम तुम्हें साक्षात प्रूफ है हमारे पास। उस दिन भी हमने वार्निंग दी थी जिस दिन हम मंडी आए थे, हम हरपालपुर में बैठे।
मंडी में
मैं मिलना मिलना तो ठीक है, मैं जा रहा हूँ, सीधा आ रहा हूँ नौगांव, वहां मिलो और वहीं बुला रहा हूँ मैं एसडीएम को। उस दिन भी मैं कह के गया था कि अब नहीं चलेगा जो रात चलता रहा, अब प्रजातंत्र है, अब राजतंत्र खत्म हो गया।
वो तो अब आके दिखा रहे हैं तुम्हें, सामने ही रखेंगे। आओ तुम पाँच छह बजे एसडीएम साहब के पास।
छतरपुर ज़िले के महाराजपुर सीट से पहली बार कांग्रेस की ओर से विधायक बने नीरज दीक्षित। कृषि उपज मंडी के अधिकारी को धमकाने का यह वीडियो सोशल मीडिया में जमकर वायरल हो रहा है। लोहड़ी पर पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। लोगों ने लोहड़ी जलाकर एक दूसरे के साथ देश में सुख, शांति, समृद्धि की कामना की। लोहड़ी पर्व पंजाबी समाज बड़े धूमधाम से मनाता है। संत हिरदाराम नगर में सीआरपी स्थित पंजाबी समाज द्वारा लोहड़ी पर्व मनाया गया। लोगों ने गुड़, तिल, मूंगफली, लड्डू हाथ में लेकर फेरे लिए देश और प्रदेश की सुख शांति के लिए अरदास की। इस मौके पर बड़ी संख्या में पंजाबी और सिंधी समाज के लोग मौजूद थे। डीजे की धुन पर खूब भांगड़ा भी हुआ। मकर संक्रांति के मौके पर कई जगह पतंग उत्सव भी आयोजित किए गए। भोपाल के ईदगाह मैदान पर पतंग उड़ाने के साथ स्वच्छता का संदेश भी दिया गया। सिंधु सेना द्वारा मकर संक्रांति के अवसर पर ईदगाह मैदान में पतंग उत्सव मनाया गया। इस अवसर पर सिंधु सेना के अध्यक्ष राकेश कुकरेजा ने बताया कि संस्था द्वारा पतंग उत्सव में बच्चों को सार्थक संदेश देते हुए स्वच्छ भोपाल का संदेश, थैलेसीमिया मुक्त भोपाल, नशा मुक्त भोपाल का संदेश देते हुए पतंग वितरित की गई।
मकर संक्रांति के पावन पर्व पर सिंधु सेना द्वारा हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी हमने ईदगाह हिल स्थित ग्राउंड पर पतंग उत्सव का कार्यक्रम रखा गया। यह कार्यक्रम हमारा स्वच्छता को लेके था। कहो दिल से नमो फिर से, मोदी जी एक बार और मोदी सरकार को लेके था, थैलेसीमिया मुक्त भोपाल को लेके था और नशा मुक्त भोपाल को लेके हमने हवा में पतंगे उड़वाई और बच्चों को वहाँ के जो असहाय बच्चे हैं उनको पतंगे वितरण की, उनको धागा वितरण किया, उनको लड्डू वितरण किया और बड़ी धूमधाम से हमने वहाँ सबने मिलके, सिंधु सेना के सभी साथियों ने मिलके मकर संक्रांति का पर्व वहाँ पर बड़ी धूमधाम से मनाया।
इस अवसर पर बच्चों ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुखौटे पहनकर एक बार और मोदी सरकार का नारा बुलंद किया। उत्सव में संस्था द्वारा संदेश देने वाली सैकड़ों पतंगे, धागा, लड्डू आदि का निशुल्क वितरण किया गया। इस अवसर पर सैकड़ों बच्चों ने पतंग उत्सव में भाग लिया और विजेता, उपविजेता को संस्था द्वारा पुरस्कार वितरित किए गए। मकर संक्रांति पर्व कल मनाया जा रहा है, लेकिन आज सुबह से पवित्र नदियों में स्नान के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ रही। मकर संक्रांति पर्व काल आज देर रात से शुरू होगा। सूर्यदेव के उत्तरायण होने का पर्व मकर संक्रांति माँ नर्मदा की नगरी होशंगाबाद में परंपरागत भक्ति भाव के साथ मनाया जा रहा है। मकर संक्रांति पर्व पर नर्मदा स्नान के लिए श्रद्धालुओं का नर्मदा नगरी होशंगाबाद में आने का सिलसिला शुरू हो गया है। ज्योतिषों के मुताबिक मकर संक्रांति पर्व काल आज देर रात से शुरू होगा, लेकिन परंपरा अनुसार सूर्योदय के साथ ही श्रद्धालुओं के नर्मदा घाटों पर आने का सिलसिला लगातार जारी है। मान्यता है कि वर्ष भर में बारह संक्रांति आती है, लेकिन मकर संक्रांति इनमें विशेष महत्व रखती है। सूर्यदेव के उत्तरायण में आने के उपलक्ष्य में इस पर्व को मनाया जाता है और इस दिन से विवाह आदि मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं।
आज जो है मकर संक्रांति रात्रि में दो बजकर बारह मिनट पर अर्की होगी। इसका विशेष पुण्यकाल कल सुबह सूर्योदय से सूर्यास्त तक रहेगा और मकर संक्रांति सूर्य के मकर राशि में प्रवेश होने के कारण मकर संक्रांति पर्व मनाया जाता है। आज ही के दिन भीष्म पितामह ने अपने शरीर से देह त्यागी थी और आज विशेष पर्व इसलिए है कि तीर्थराज प्रयाग में जो अर्धकुंभ है उसके कारण इसका विशेष महत्व बढ़ जाता है।
संक्रांति को जो है नदियों में नहाने से जो है पूर्ण फल प्राप्त होता है और नर्मदा जी का विशेष जो है महत्व है, इसलिए यहाँ पर स्नान करने के लिए आए हैं।
मान्यता के अनुसार इस दिन सूर्य धनु राशि से मकर और दक्षिणायन से उत्तरायण में आ जाते हैं। संक्रांति पर्व पर पुण्य नदी तीर्थ में स्नान दान से जाने अनजाने किए पापों से मुक्ति मिलती है। मकर संक्रांति पर्व सामाजिक सरोकारों का पर्व भी है। इस दिन दान का विशेष महत्व होता है और सभी श्रद्धालु इस दिन अपनी क्षमता अनुसार दान धर्म कर पुण्य लाभ प्राप्त करते हैं। संक्रांति पर तिल दान का विशेष महत्व होता है। बॉलीवुड के सुल्तान सलमान खान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें वे क्रिकेट खेलते नजर आ रहे हैं। सलमान खान ने इस वीडियो के साथ लिखा है, भारत खेलेगा on location stories Bharat film. Salman की फ़िल्म भारत इस साल ईद पर रिलीज़ होगी। सलमान खान अपनी हर फ़िल्म की शूटिंग को कोई स्टार्स के साथ खूब एंजॉय करते हैं। इससे पहले उन्होंने रेस थ्री की शूटिंग के दौरान साइकिलिंग का आनंद लिया था। साइकिलिंग का वीडियो भी उन्होंने अपने सोशल अकाउंट पर शेयर किया था। लेकिन नए वीडियो में सलमान क्रिकेट के मैदान पर चौके छक्के लगाते नजर आ रहे हैं। सलमान खान इन दिनों अपनी फ़िल्म भारत की शूटिंग में भी व्यस्त हैं और ये वीडियो उसी फ़िल्म के सेट का है। सलमान खान ने इस वीडियो के साथ लिखा है, भारत खेलेगा on location, stories Bharat film. Full T shirt, shorts और स्पोर्ट्स शूज पहने सलमान जबरदस्त शॉट लगा रहे हैं। सलमान की फ़िल्म भारत को अली अब्बास जफर डायरेक्ट कर रहे हैं। अली इससे पहले सलमान के साथ सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी फ़िल्में भी कर चुके हैं। फ़िल्म भारत में सलमान खान के साथ कटरीना कैफ नजर आएँगी। यह फ़िल्म इस साल ईद पर रिलीज होगी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।